नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। uddhav thackeray गुट को बड़ा झटका लगा है। लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने शिवसेना के शिंदे गुट की सदन के नेता को बदलने की मांग को स्वीकार कर लिया है और अब सदन में शिवसेना के नेता Rahul Shewale होंगे, जबकि भावना गवली को मुख्य सचेतक के रूप में बरकरार रखा गया है। तो ये बड़ा फैसला लोकसभा स्पीकर ओम बिरला की ओर से लिया गया है, जहां शिंदे गुट की ये मांग थी कि दरअसल Rahul Shewale को शिवसेना का नेता सदन में नियुक्त किया जाए और जिस पर अब मोहर लग चुकी है। uddhav thackeray गुट के लिए बड़ा झटका है और इस बारे में लोकसभा सचिवालय ने सर्कुलर भी जारी कर दिया है, जिसमें शिवसेना नेता के रूप में Rahul Shewale का नाम दर्ज है। इसके साथ ही भावना गवली चीफ व्हिप बनी रहेंगी। आपको ये बता दें कि uddhav thackeray गुट की ओर से दरअसल भावना गवली को चीफ व्हिप के पद से हटाते हुए आ, किसी और को चीफ व्हिप बनाया गया था, लेकिन अब ये फैसला भी पलट दिया गया है और भावना गवली ही चीफ व्हिप बनी रहेगी, ये साफ तौर पर कह दिया गया है। इससे पहले मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने भी ये दावा किया था कि लोकसभा स्पीकर ओम बिरला ने Rahul Shewale को सदन के नेता के रूप में मान्यता दे दी है और लोकसभा स्पीकर के पास शिंदे और uddhav thackeray दोनों गुट की तरफ से आवेदन दायर किए गए थे। यानी दोनों ही गुट ने लोकसभा स्पीकर ओम बिरला को लेटर लिखा था, जिसमें एक तरफ शिंदे गुट की ये मांग थी कि Rahul Shewale को लोकसभा का नेता चुना जाए, तो वहीं आ, आपको बता दें uddhav thackeray गुट की ओर से भी एक लेटर दिया गया था और ये कहा गया था कि अगर शिंदे गुट की ओर से कोई आवेदन दायर किया जाता है आपके समक्ष तो उसे स्वीकार ना किया जाए, ये उनकी तरफ से भी मांग की गई थी। लेकिन अब चूंकि शिंदे गुट फिलहाल महाराष्ट्र में अगर बात शिवसेना की की जाए तो वो बहुमत में है, तो ऐसे में अब शिंदे गुट की इस मांग को लोकसभा स्पीकर ओम बिरला ने स्वीकार कर लिया है। साथ ही आपको ये भी बता दें कि लोकसभा स्पीकर ओम बिरला ने 12 जनवरी 1988 को अटॉर्नी जनरल द्वारा सुप्रीम कोर्ट को दिए गए सुझाव का हवाला भी दिया गया, जिसमें उन्होंने साफ तौर पर यह कहा कि किसी पार्टी का लीडर वही होता है जिसके पास बहुमत होता है। तो ऐसे में शिंदे जिनके पास जाहिर तौर पर बहुमत है तो वही पार्टी के लीडर हैं और यही वजह है कि उनकी इस मांग को स्वीकार किया गया है। स्पीकर ने अपने फैसले में पिछले साल जून में एलजेपी के मामले का भी हवाला दिया, जिसमें पार्टी के छह सांसदों में से पांच सांसदों ने पशुपति पारस को अपना नेता चुन लिया था। इससे पहले आपको ये बता दें कि जैसा कि हमने बताया कि मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे भी ये दावा कर चुके हैं, Rahul Shewale के नाम को लेकर जो है लोकसभा स्पीकर om birla से उनकी बातचीत हुई थी। शिंदे गुट के तमाम नेताओं और जो बारह सांसद जो फिलहाल शिंदे गुट में शामिल हो सकते हैं, उन्होंने दरअसल लोकसभा स्पीकर om birla से लोकसभा का नेता बदलने की मांग की थी, जिसके बाद Rahul Shewale को सदन का नेता बनाया गया है। और आपको ये बता दें कि उस दौरान मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे की ओर से ये भी कहा गया कि शिवसेना सांसदों ने भी बाला साहेब ठाकरे के आदर्शों को बनाए रखने के हमारे रुख का समर्थन किया है। ये बड़ी बात एकनाथ शिंदे की ओर से कही गई थी। आपको ये बता दें कि महाराष्ट्र में विधायकों की बगावत के बाद अब तमाम सांसद भी बगावत करते दिखाई दे रहे हैं। फिलहाल जो खबर सामने आई थी उसके मुताबिक बारह सांसद शिवसेना के ऐसे हैं जो फिलहाल एकनाथ शिंदे गुट की तरफ रुख कर सकते हैं, लेकिन वहीं मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे का ये दावा है कि कुल अठारह सांसद हैं जो हमारे साथ हैं, तो ये दावा एकनाथ शिंदे की ओर से किया गया है। तो इस तरह से अब महाराष्ट्र की सियासत हर रोज एक नया मोड़ ले रही है। uddhav thackeray के लिए हर रोज मुश्किलें बढ़ रही हैं और महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे के जो बेटे हैं और सांसद हैं श्रीकांत शिंदे सहित शिवसेना के बारह लोकसभा सदस्य यानी सांसदों ने लोकसभा स्पीकर om birla से मुलाकात की और उनसे निचले सदन यानी लोकसभा में अपनी पार्टी का नेता बदलने का अनुरोध किया गया था। शिवसेना के बाकी सांसदों ने ऐसे समय में om birla से मुलाकात की जब एक दिन पहले ही पार्टी के सदन के नेता विनायक राउत ने लोकसभा अध्यक्ष को एक लेटर सौंपा था, जिसमें उन्होंने विरोधी खेमे से कोई ज्ञापन स्वीकार नहीं करने का अनुरोध किया था। तो जहां एक तरफ उद्धव खेमे की ओर से विनायक राउत ने लोकसभा अध्यक्ष om birla को एक लेटर सौंपा, जिसमें उन्होंने ये कहा था कि विरोधी खेमा यानी शिंदे गुट अगर लोकसभा में शिवसेना का नेता बदलने की मांग करता है तो उनका कोई भी जो ज्ञापन है वो स्वीकार ना किया जाए। लेकिन वहीं शिंदे गुट की ओर से भी om birla से मुलाकात की गई। तमाम वो बारह सांसद जो फिलहाल बागी तेवर अपना चुके हैं, उन्होंने ये अनुरोध लोकसभा स्पीकर से किया, जिसके बाद अब लोकसभा का नेता जो है शिवसेना का वो बदल दिया गया है। Rahul Shewale अब लोकसभा के नेता हैं, तो वहीं चीफ व्हिप जो है वो भावना गवली को बनाया गया है। आपको ये बता दें कि भावना गवली भी लगातार uddhav thackeray के खिलाफ कड़ा रुख अख्तियार कर रही हैं, जिस तरह से लगातार उनकी बगावत की खबरें भी सामने आ रही है और यही वजह रही कि uddhav thackeray ने भावना गवली को इस पद से हटाते हुए किसी और को चीफ व्हिप नियुक्त किया था। लेकिन चूंकि लोकसभा स्पीकर की ओर से ये कहा गया है जिसके पास संख्या ज्यादा है वही लीडर है, तो ऐसे में Eknath Shinde ही शिवसेना के लीडर हैं, ये साफ तौर पर लोकसभा स्पीकर की ओर से कहा गया है। लेकिन इस पूरे मामले को लेकर फिलहाल सियासत गरमाई हुई है। सिर्फ इतना ही नहीं, आपको ये बता दें कि Rahul Shewale को जब लोकसभा का शिवसेना का नेता नियुक्त किया गया तो उसके बाद उन्होंने उद्धव गुट पर हमला भी बोला और ये उन्होंने बड़ा खुलासा किया कि दरअसल uddhav thackeray खुद BJP से गठबंधन को तैयार थे, लेकिन इस पर शिवसेना के सांसद Sanjay Raut ने पलटवार किया और Rahul Shewale से ये सवाल पूछा है कि जब 2014 में BJP ने अपनी तरफ से शिवसेना से गठबंधन तोड़ा था तब वो कहां थे, ये सवाल उनकी तरफ से किया गया। तो Rahul Shewale का बयान सामने आने के बाद Sanjay Raut ने यह कहा कि शिवसेना के साथ 2014 में भी गठबंधन BJP ने तोड़ा था और 2019 में भी गठबंधन BJP ने ही तोड़ा था। यहां तक कि बाला साहेब ठाकरे के कमरे में बैठकर किया वायदा भी BJP ने ही तोड़ा था। तो इस तरह से ये Rahul Shewale का जो आरोप था उस पर Sanjay Raut ने पलटवार किया है। तो इस तरह से Sanjay Raut की बयानबाजी का दौर जारी है। एक तरफ जहां मुश्किलें लगातार शिवसेना प्रमुख uddhav thackeray के लिए बढ़ रही है, जहां उनके तमाम करीबी नेता उनका साथ छोड़ रहे हैं, एक के बाद एक उन्हें हर एक जगह से बड़ा झटका लग रहा है। जिस तरह से तमाम पार्टी के जो पदाधिकारी हैं, जो पार्षद हैं, तमाम जो कार्यकर्ता हैं, नेता हैं, वो लगातार शिंदे गुट की ओर रुख कर रहे हैं, उन्हें अपना समर्थन देने की बात कर रहे हैं। तो वहीं अब बाकी विधायकों के बाद अब बाकी सांसदों का रुख भी देखने को मिल रहा है कि किस तरह से वो शिंदे गुट में शामिल होने के लिए तैयार हैं और यही वजह है कि इन बारह सांसदों ने लोकसभा स्पीकर om बिरला से मुलाकात कर लोकसभा में शिवसेना का नेता बदलने की मांग की थी। लोकसभा स्पीकर om बिरला ने स्वीकार करते हुए Rahul Shewale को लोकसभा में शिवसेना का नेता बनाया है। लेकिन आपको ये बताते हैं कि स्पीकर से मुलाकात करने वाले शिंदे गुट के बारह सांसदों में जो शामिल थे हेमंत गोडसे, उन्होंने कहा था शिवसेना के बारह लोकसभा सांसदों ने लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला से मुलाकात की और विनायक राउत के स्थान पर Rahul Shewale को सदन में पार्टी का नेता नियुक्त करने का अनुरोध किया है। इस बारे में उनकी तरफ से जानकारी दी गई थी और यही वजह है कि फिलहाल ये जंग लगातार तेज हो रही है। शिवसेना पर असली कब्जा कौन करेगा, ये लड़ाई लगातार जारी है कि शिवसेना किसकी होगी, शिवसेना जो पार्टी का जो चिन्ह है वो किसका होगा, इस पर भी फिलहाल कानूनी लड़ाई भी जारी है। सुप्रीम कोर्ट में एक तरफ सुनवाई इस पूरे मामले पर हो रही है, तो वहीं अब कहीं ना कहीं लोकसभा से लेकर महाराष्ट्र विधानसभा तक लगातार uddhav thackeray को बड़ा झटका लग रहा है। uddhav thackeray जो इस कोशिश में थे कि किसी भी तरीके से इन तमाम बागी विधायकों को मनाकर एक बार फिर अपने पाले में किया जाए, लेकिन बाकी विधायक तो दूर, अब तमाम जो उनके खेमे के जो सांसद थे, जो उनके खुद के करीबी नेता थे और भावना गवली जो कि चीफ व्हिप बरकरार रहेंगी, वो uddhav thackeray की बेहद करीबी नेता मानी जाती हैं, लेकिन अब जो करीबी है वही साथ छोड़ रहे हैं। एकनाथ शिंदे पहले ही दावा कर चुके हैं कि uddhav thackeray के तमाम जो करीबी नेता हैं, जो उनके खास दोस्त रहे हैं, खास उनके लोग रहे हैं, वो उनके संपर्क में हैं और कहीं ना कहीं बारह सांसदों का ये लोकसभा स्पीकर से मुलाकात करना और लोकसभा में शिवसेना का नेता बदलने की मांग करना, ये अपने आप में बताता है कि uddhav thackeray, Sanjay Raut और आदित्य ठाकरे के लिए महाराष्ट्र में परेशानी कितनी ज्यादा बढ़ चुकी है। सवाल यही है कि आखिर uddhav thackeray कैसे अपने आप को इस राजनीति में पुनः स्थापित कर पाएंगे, आखिर uddhav thackeray का राजनीतिक भविष्य क्या होगा, क्योंकि फिलहाल इस तरह से uddhav thackeray को अब एक और बड़ा झटका लगा है, जहां लोकसभा में अब जो शिवसेना का नेता था वो बदल दिया गया है और uddhav thackeray की जो मांग थी, जो उनके गुट की मांग थी, उसे अब लोकसभा स्पीकर ने मानने से साफ इनकार कर दिया है और ये साफ तौर पर कहा है कि आ, किसी भी पार्टी का लीडर वही होता है जिसके पास बहुमत होता है। तो फिलहाल महाराष्ट्र में शिवसेना दो गुट में बढ़ चुकी है, लेकिन बहुमत शिंदे के पास है और यही वजह है कि शिंदे की मांग को स्वीकार किया गया है। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले पर क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।